हेलो फ्रेंड्स, आप लोग का स्वागत है मेरे आज के वीडियो में और मेरे चैनल पर भी मैं आपका स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आप मेरा वीडियो देखते हैं और आप अपने स्टडी में हेल्प लेते हो तो आप पहले एक पेन और एक कॉपी मेरे साथ बैठो लेकर, और तब आपको वीडियो ज़्यादा समझ में आएगा। ये आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एटी वन नंबर क्वेश्चन। तो क्या बोलता है फ्रेंड्स एटी वन नंबर क्वेश्चन कि mesh current analysis is based on. ये एक तरह का क्या है फ्रेंड्स, एमसीक्यू है, एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन है, जिसमें पूछ रहा है कि Mesh current analysis हम किस आधार पर करते हैं। तो Mesh current analysis आपको याद होगा, आप थ्योरी अगर पढ़ते होगे तो आपको याद होगा कि Mesh current analysis हम जो है किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ पे करते हैं। तो ऑप्शन टू सही हो जाएगा। अगर आपको थोड़ा समझना है तो यहाँ पर आइए, मान लीजिए हमारे पास एक सर्किट है, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर एक वोल्टेज सोर्स हमारा, यहाँ पर एक वोल्टेज सोर्स यहाँ पर है और ये आर वन है आर टू। तो हमको अगर यहाँ पर आपको मेश कितना दिख रहा है, तो मेश क्या होता है, ये टाइप ऑफ लूप ही तो होता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर लूप कितना है, एक लूप ये वन, ये लूप वन है, मान लेते हैं ये लूप वन है और ये लूप टू है। और लूप, लूप नहीं लिखते हैं, मेश क्या होता है, लूप का एक तरह होता है। तो ये, ये पहला मेश है, ठीक है, और ये मेश सेकेंड है। तो मेश में क्या होता है, हम मेश जितना लूप होता है, जितना मेश होता है उतना हम क्या करते हैं, मेश करंट मानते हैं। तो यहाँ दो लूप है तो दोनों का अलग अलग करंट आई वन और आई टू मान लिए। अब आई वन निकालने के लिए हम क्या करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ से करंट चला, मान लीजिए I one flow हो रहा है, तो हम क्या करते हैं, minus plus plus minus plus minus, फिर तो ये जो I one current है इसमें इसमें फ्लो होगा। अगर हम कैसे लगाते हैं, ऐसे लगाते हैं, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, ये I one के लिए निकालने के लिए हम क्या करते हैं, इसमें KVL लगाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसीलिए आप देखोगे सर्किट सॉल्व करते हो तो आप KVL लगा के सॉल्व करते हो, ठीक है। तो इसीलिए आपका ऑप्शन क्या हो गया, टू हो गया, ठीक है। चलिए आपको समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है। अब इसमें भी ये भी एमसीक्यू टाइप का ही है फ्रेंड्स, ये भी क्या आपका एमसीक्यू टाइप का ही क्वेश्चन है, जिसमें पूछ रहा है कि Nodal एनालिसिस किस आधार पर करते हैं किसी भी सर्किट में। तो Nodal एनालिसिस हम करते हैं किरचॉफ्स करंट लॉ पे। अगर सर्किट की हेल्प लेते हैं तो देखिए कोई सर्किट है तो Nodal analysis में हम क्या करते हैं, कोई नोड पे मान लीजिए ये नोड है, इस नोड पे क्या करते हैं, वोल्टेज निकालते हैं, ये रेफरेंस वोल्टेज निकालते हैं और इसमें क्या होता है, ब्रांच करंट निकालते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ब्रांच करंट निकालने के लिए इधर मान लो ये करंट हो रहा है, एक करंट इधर से आ रहा है, ये दोनों करंट I three इधर जा रहा है, तो हम इक्वेशन लिखने के लिए क्या करते हैं, नोड ए पे करते हैं कि incoming current I one plus I two equal to I three. तो ये क्या दर्शाता है, के सी एल दर्शाता है। इसलिए हम किसका Nodal analysis में आधार, Nodal analysis किस आधार पर करते हैं, तो किरचॉफ्स करंट लॉ के आधार पर करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आपको समझ में आया होगा फ्रेंड्स। तो चलिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग आप क्वेश्चन नंबर 83 पर आ गए हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो 83 नंबर क्वेश्चन क्या बोलता है, पढ़ते हैं और समझते हैं। बोल रहा है friends, for the circuit shown in figure 3.48, जैसा कि आप 3.48 फिगर यहाँ पर देख रहे हो। ठीक है फ्रेंड्स, उसमें बोल रहा है कि V1 and V2 are related है। तो V1 और V2 जो है कैसे एक दूसरे से रिलेटेड है ये निकालना है। तो देखो यहाँ पर V1 है और यहाँ पर V2 है, एक दूसरे से कैसे रिलेटेड है वो निकालना है। तो फ्रेंड्स कुछ नहीं, अगर दो वोल्टेज हमारे पास पता है तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ क्या अकर होता है, पोटेंशियल डिफरेंस अकर होता है। होता है फ्रेंड्स, जब दो वोल्टेज दो टर्मिनल के बीच में हमको वोल्टेज पता है तो दोनों के बीच में क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस पता होता है। पोटेंशियल डिफरेंस निकालने के लिए हम क्या करते हैं सर्किट में, यहाँ से यहाँ हम क्या निकाल सकते हैं, यहाँ हम लगा सकते हैं KVL। हम यहाँ पर KVL लगा सकते हैं फ्रेंड्स, मैं सही से लिख देता हूँ। तो हम KVL अगर लगाए तो हमको दोनों के बीच का रिलेशन, V1 और V2 के बीच का रिलेशन पता चल जाएगा। तो देखो सर्किट में समझा देता हूँ। तो देखो यहाँ पर देखो ये जो V1 है फ्रेंड्स, यही तो हमारा इसका मान कितना है, अठारह नहीं सॉरी ट्वेल्व वोल्ट हो जाएगा, क्योंकि ये यहाँ से जुड़ा हुआ है तो ट्वेल्थ हो जाएगा V1 का मान। V2 का मान तो और कुछ नहीं दिया, और यहाँ तक सोचना है सर्किट, यहाँ से शुरू हुआ सर्किट और यहाँ तक सोचना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो जैसे कि अगर आप फिगर बना दूँ मैं, चलो मैं आपके लिए आसान फिगर बना देता हूँ, इसका कैसा फिगर बनेगा। तो V1 ये भी एक वोल्टेज सोर्स हो गया प्लस माइनस, और यहाँ पर हो गया V2। ठीक है फ्रेंड्स, तो यही आपको सर्किट है, ऐसे बीच में रिलेशन आपको बताना है। तो कुछ नहीं फ्रेंड, बनाने के लिए तो इसका मान दिया हुआ है कितना, बारह वोल्ट। तो बारह वोल्ट दिया हुआ है फ्रेंड्स, और ये प्लस से इंटर करेगा और माइनस से करंट, इसमें मान लेते हैं करंट बह रहा है तो प्लस से माइनस से निकलेगा, फिर ये करंट इसमें प्लस से माइनस से निकलेगा, फिर यहाँ करंट पहुँच जाएगा। इसी के लिए हम क्या करते हैं, KVL, KVL का इक्वेशन लिखते हैं।
Applying KVL for given circuit, ठीक है। तो KVL लगाएंगे तो क्या होगा, बारह वोल्ट, ठीक है, बारह वोल्ट लिखो या ऐसे लिखो, वी वन पहले लिखो, वी वन, ठीक है, माइनस, देखो यहाँ पर देखो करंट कैसा है, प्लस से घुस रहा है और सिक्स ओम में माइनस से निकल रहा है, तो सिक्स आई, फिर माइनस यहाँ प्लस से घुसा माइनस से निकला अठारह वोल्ट, आठ वोल्ट से, आठ वोल्ट से, तो यहाँ माइनस एट वोल्ट, ठीक है, इक्वल टू यहाँ पर भी तक पहुँच गया तो वी टू, ठीक है, यही होता है KVL। तो हमको यहाँ पर मान नहीं रखना है, खाली रिलेशन बताना क्या है। तो वी वन इक्वल टू लिख सकते हैं six I plus eight plus V two लिख सकते हैं फ्रेंड्स ऐसा। तो जिस ऑप्शन में आपका ये आंसर मैच कर रहा है वो आपका ऑप्शन हो जाएगा। तो हमको लगता है ऑप्शन, ऑप्शन वन मैच कर रहा होगा, तो ऑप्शन वन आपका राइट हो जाएगा। चलिए मिला लेते हैं। तो सिक्स वन है, सिक्स आई है, एट प्लस वी टू है, तो ये आपका ऑप्शन हो जाएगा पहला। ठीक है फ्रेंड्स, समझ में आएगा, इजी था, कोई डिफरेंट, कोई ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था क्वेश्चन। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो समझ आ रही है फ्रेंड्स, अगर मेरा पढ़ाना समझ में आया हो, इस क्वेश्चन को अगर आपके दिल तक मैं पहुंच सका हूं, सॉल्यूशन इसका दिल तक पहुंचा सका हूं, तो कामयाब हुआ हूं, हुआ हूं पहुंचाने में। तो फ्रेंड्स वीडियो को प्लीज़ लाइक करो, सब्सक्राइब करो और एक कमेंट करके आप बताओ कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है या नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो फ्रेंड्स अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 84 पर आ गए। ठीक है फ्रेंड्स, 84 नंबर क्वेश्चन पढ़ते और समझते हैं। In the circuit shown in figure 3.48, जैसा कि प्रीवियस क्वेश्चन 8.3 में भी यही फिगर था 3.48 वाला, तो एट फोर, एटी फोर में भी 3.48 वाला सेम क्वेश्चन है। ठीक है फ्रेंड्स, मतलब सर्किट है, उसी में आपको निकालना है द वोल्टेज वी टू। वी टू का मतलब मान निकालना आपको, ठीक है, वी टू का मान निकालना है वोल्ट में, तो कितना आएगा वो कैसे निकलेगा फ्रेंड्स। तो यही सर्किट था आपका। तो इसके लिए अभी हम लोग ने एक क्वेश्चन रेडी किया था फ्रेंड्स, मतलब एक इक्वेशन रेडी किया था कि यहाँ से ये वी टू और ये वी वन और वी टू मान के हमने KVL लगाकर, नहीं KCL लगाकर, सॉरी फ्रेंड्स, KCL लगाकर वी वन और वी टू पोटेंशियल डिफरेंस मानकर KCL लगा के हमने निकाला था कि वी वन प्लस माइनस, यहाँ से प्लस माइनस करंट जा रहा है तो माइनस सिक्स आई और प्लस माइनस एट वोल्ट और यहाँ पर इक्वल टू we to. मैंने एक इक्वेशन अभी हम लोग ने ये इक्वेशन तैयार किया था, एक इक्वेशन, ठीक है फ्रेंड। इसी में अगर मेरा देखो समझो, इसी में अगर मेरा ये आई का मान निकल जाए तो we to का मान निकल जाएगा, क्योंकि we one का मान तो हमको बारह वोल्ट दिया हुआ है, तो आई का मान निकालना मेरा मेन काम है। तो आई का मान कैसे निकलेगा फ्रेंड्स, देखो यहाँ से करंट फ्लो हो रहा है, यहाँ तक फ्लो होगा ना फ्रेंड्स, मतलब ये इस वी वन से करंट, ये बारह वोल्ट से, ये बारह वोल्ट से करंट फ्लो होना शुरू होगा और ये पूरा यहाँ से यहाँ तक फ्लो होगा होगा मतलब we to तक, तो हम निकाल सकते हैं। तो देखो इसमें टोटल रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, इस सर्किट में टोटल रेजिस्टेंस कितना दे रहा है, सीरीज में दिख रहा है चार ओम और छः ओम, तो हमारा टोटल रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा सर्किट का, आर टी अगर बोल दे तो सिक्स प्लस फोर कितना हो जाएगा, टेन ओम हो जाएगा। और टोटल वोल्टेज बोल रहे तो टोटल वोल्टेज क्या है, बारह वोल्ट और माइनस एट वोल्ट, ये कितना होगा, फोर वोल्ट हो जाएगा फ्रेंड्स, क्योंकि एक यहाँ पर देखो समझो यहाँ पर ये क्या है, करंट इसमें कैसे बह रहा है, माइनस से प्लस की ओर बह रहा है, बह रहा है इसलिए प्लस लिया, प्लस बारह, और यहाँ पर एक वोल्टेज सोर्स है जिसमें प्लस से माइनस जा रहा है, जा रहा है करंट, तो इसलिए माइनस एट लिया, ठीक है। तो हमारा टोटल वोल्टेज, वोल्टेज जो है सर्किट में वो आ गया चार वोल्ट। जब ये पता है तो इसके मदद से हम करंट निकाल सकते हैं, तो I equal to लिख सकते हैं V by V T by R T. तो वी टी क्या है, चार है और आर टी क्या है, टेन है। काट दो, दो या नहीं काटो, काटोगे क्यों, जब डेसिमल में यहीं से बदल दो तो जीरो पॉइंट फोर एम्पियर हो जाएगा करंट। आप देखो ये करंट का जो मान आया है फ्रेंड्स आपके पास, इस करंट का मान, इसी करंट का इस इक्वेशन में आप पुटअप कर दो वैल्यू, इसी करंट में अगर आप पुटअप करोगे, वैल्यू पुट कर दोगे तो वी वन का मान कितना है, बारह माइनस सिक्स गुना zero point four minus eight equal to V two आ गया फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देखो, तो इस डाटा को सॉल्व करो तो बारह माइनस यहाँ करोगे चौबीस डेसिमल और minus eight equal to V two, ठीक है, और माइनस आठ इसमें घटाओगे तो चार, ठीक है, और minus two point four equal to V two, ठीक है फ्रेंड्स। जब इसको आप करोगे तो क्या हो जाएगा, घटाओगे तो चार पॉइंट जीरो में माइनस टू पॉइंट फोर करेंगे तो दस में छः और तीन में एक, इतना वोल्ट, ठीक है फ्रेंड्स, आएगा फ्रेंड्स। तो हमारा we to का मान कितना आ गया, वन पॉइंट सिक्स वोल्ट्स आ गया। समझ में आया फ्रेंड्स सॉल्यूशन? अगर फ्रेंड्स सॉल्यूशन समझ में आ रहा है, आंसर पसंद आ रहा है तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पे नहीं बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगले वीडियो में हम लोग मिलते हैं, ठीक है।